हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और यहाँ पर स्टूडेंट आपको कंप्लीट सोल्यूशन मिलने वाला है chapter seven class twelfth physics का। तो चैप्टर सेवन का यहाँ पे आपको जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, साथ में जो भी आपके तीन अंक और पाँच अंक के क्वेश्चन है, सभी प्रश्नों को आपको कंप्लीट यहाँ पे कराने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखना स्टूडेंट, और अभी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि सभी प्रकार की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं स्टूडेंट। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका बहुविकल्पी प्रश्न, एक संधारित्र अपने में से गुजरने देता है तो केवल अल्टरनेट करंट को गुजरने देता है। किसको? अल्टरनेट करंट को। प्रतिघात का मात्रक होता है ओम इनवर्स। ठीक है, भारत में घरों में दी जाने वाली विद्युत धारा की आवृत्ति कितनी होती है? तो 50 हर्ट्ज होती है। ऑप्शन नंबर बी, मतलब तीनों के ऑप्शन नंबर बी ही करेक्ट आंसर है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर, ऊंचाई ट्रांसफार्मर में राशि बढ़ती है तो विभव के मान में वृद्धि हो जाती है। ठीक है, विभव के मान में वृद्धि हो जाती है। ये हो गए आपके बहुविकल्पी प्रश्न, चारों के उत्तर हो गए। चलिए आगे देखते हैं, एलसीआर परिपथ में धारा और विभवांतर के मध्य कितने डिग्री का कलांतर होता है प्यारे भाइयों? तो 90 डिग्री का कलांतर होता है। कितने डिग्री का? 90 डिग्री का कलांतर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में शिखर मान आई नॉट और आभासी मान I R M S में क्या संबंध है? तो आई नॉट बराबर होता है root two I R M S, ठीक है, I R I R M S, ठीक है, ऐसा लिख लेना, या कि 0.414 ऐसा करके भी होता है, I naught equal zero point four one four I R M S, ठीक है, ये हो गया। आगे देखते हैं, एक पूर्ण चक्र में धारा का औसत मान कितना होता है? तो 90 डिग्री होता है। कितना होता है? 90 डिग्री। ऊंचाई ट्रांसफार्मर की प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या द्वितीय कुंडली की अपेक्षा कम होती है। क्या होती है? कम होती है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। दो अंक के प्रश्न है यहाँ पे, दो अंक के प्रश्न है और पांच अंक के प्रश्न, तो इनके क्रम से उत्तर मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। पहला क्वेश्चन है, प्रत्यावर्ती धारा दिष्ट धारा में अंतर। दूसरा, प्रत्यावर्ती धारा में विद्युत अपघटन क्यों नहीं होता? प्रत्यावर्ती मीटर में पैमाने पर अंकित परस्पर बराबर दूरी पर नहीं होते क्यों? इनका सभी का कारण मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिक विद्युत वितरण में प्रत्यावर्ती धारा दी जाने दी जाती है, दिष्ट धारा नहीं दी जाती क्यों? फिर क्यू गुणांक कैसे कहते हैं, इसका सूत्र लिखिए। तो इनके क्रम से पांचों आपको कंप्लीट कराया जाएगा स्टूडेंट। इसके बाद आपके पांच अंक के क्वेश्चन है, तो पांच अंक के क्वेश्चन देखिए, ट्रांसफार्मर के सभी टॉपिक्स पर पढ़ना है, चित्र बनाना है, सिद्धांत, परिणमन अनुपात, ऊर्जा क्षय और इसके कारण उपाय भी। ठीक है, फिर आपको जब संधारित्र जुड़ा हो परिपथ में उसका व्यंजक, एलसीआर परिपथ, एलसीआर परिपथ का व्यंजक और स्टूडेंट ट्रांसफार्मर के सिद्धांत को समझाकर उच्चार और अपचाई पर आपको अंतर लिखना है। तो सिद्धांत यहाँ पर आप पढ़ लेंगे तो सभी टॉपिक्स पर चर्चा करते हैं।
तो सबसे पहला प्रश्न था आपके लिए प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में अंतर। तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रत्यावर्ती धारा में दिशा और परिणाम परिवर्तित होते रहते हैं, जब इसका मान परिवर्तन हो जाता है किंतु दिशा निश्चित रहता है, मतलब इसमें परिमाण बदलता है किंतु दिशा निश्चित होता है। प्रत्यावर्ती धारा में इसमें ट्रांसफार्मर प्रयुक्त किया जा सकता है, इसमें ट्रांसफार्मर प्रयुक्त तो नहीं किया जा सकता। दो अंक के क्वेश्चन तो दो अंतर याद कर लो। विद्युत लेपन में प्रयुक्त नहीं किया जा सकता, इसमें विद्युत लेपन में इसका प्रयोग किया जा सकता है। इसका उपयोग विद्युत चुंबक बनाने में नहीं करते, जबकि इसका उपयोग विद्युत चुंबक बनाने में करते हैं। इसी प्रकार आगे देख लें, प्रत्यावर्ती धारा खतरनाक होता है, ये अपेक्षाकृत कम खतरनाक होता। पहला क्वेश्चन का आंसर लिख लिया आपने, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है स्टूडेंट। सभी चैप्टर के कराऊंगा आप लोगों को क्रम से, चिंता करने की जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन है आपके लिए, क्वेश्चन था प्रत्यावर्ती धारा द्वारा विद्युत अपघटन क्यों नहीं किया जा सकता? तो देख लिए उत्तर, प्रत्यावर्ती धारा की दिशा के तेजी से बदलते रहने के कारण विलयन में धन व ऋण आयनों का प्रवाह किसी एक दिशा में नहीं हो पाता, इस कारण से प्रत्यावर्ती धारा विद्युत अपघटन में प्रयोग नहीं करते। अगला देखें, प्रत्यावर्ती अमीटर पैमाने पर अंकित खाने परस्पर दूरी पर नहीं होते, क्यों? क्योंकि धारा के ऊष्मीय प्रभाव के कारण। ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पर स्टूडेंट आपके पास क्वेश्चन था, आप लोगों ने देखा था कि दिष्ट धारा को हम घरों पर नहीं देते, प्रत्यावर्ती धारा ही देते हैं, क्यों? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कारण यहाँ पर उत्तर लिखा हुआ है कि इसका कारण यह है कि ट्रांसफार्मर का उपयोग करके प्रत्यावर्ती धारा की प्रबलता को घटाया या उससे नगण्य ऊर्जा व्यय में एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाया जा सकता है, किंतु दिष्ट धारा में यह संभव नहीं होता। इस कारण से हम घरों में बिजली जो देते हैं वो प्रत्यावर्ती धारा के रूप में देते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन था क्यू गुणांक किसे कहते हैं, इसकी आ, सूत्र लिखना रहा। तो यहाँ पर गुणवत्ता गुणांक या क्यू फैक्टर क्यू गुणांक, तो श्रेणी एलसीआर परिपथ की अनुनादी आवृत्ति और बैंड चौड़ाई के अनुपात को ही गुणवत्ता गुणांक कहते हैं, जिसका फार्मूला यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। फार्मूला यहाँ पर गुणवत्ता गुणांक बराबर अनुनादी आवृत्ति बटे बैंड चौड़ाई, ये आपका फार्मूला हो गया। इस प्रकार से शॉर्ट क्वेश्चन के आंसर हो गए। अब स्टूडेंट ट्रांसफार्मर यहाँ से स्टार्ट होता है, तो ट्रांसफार्मर का आपको सचित्र वर्णन, सिद्धांत, रचना, कार्यविधि सब कुछ करना है प्यारे भाइयों। तो यहाँ पर आपका चित्र है, इस चित्र को बनाना है, इसके बाद यहाँ पे रचना है, इतना क्लियर हो जाएगा। इसके बाद स्टूडेंट यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि ट्रांसफार्मर पर एक अलग से वीडियो बनाए, आप ट्रांसफार्मर सर्च करके Shiv Coaching Classes सर्च करेंगे तो आसानी से मिल जाएगा। यहाँ से आपका स्टार्ट होता है कार्यविधि और सिद्धांत। यहाँ से सिद्धांत, एक क्वेश्चन है कि ट्रांसफार्मर का सिद्धांत और ऊंचाई और ऊंचाई में अंतर, तो सिद्धांत मतलब गणितीय व्याख्या प्यारे भाइयों। आगे चलते हैं, यहाँ पर स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं।
इसके बाद ये है सिद्धांत मतलब पूरा, और एक आपके पास यहाँ पर टॉपिक्स था, ये आपका सिद्धांत है। नेक्स्ट आपको सीधे स्क्रीनशॉट लेते चलना है क्योंकि आपको कंप्लीट करना है स्टूडेंट, तो स्क्रीनशॉट आप ले लिया करें, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ये अब एक टॉपिक था, मतलब पॉइंट था कि परिणामन अनुपात का सूत्र भी लिखना, तो यही है परिणामन अनुपात, ध्यान रखना, ठीक है। परिणामन अनुपात के है आपका परिणामन अनुपात, जहां के ट्रांसफार्मर का परिणामन अनुपात कहते हैं, ठीक है। फिर जैसे क्वेश्चन पूछा गया ट्रांसफार्मर के ऊर्जा क्षय किस प्रकार होते हैं और उसमें क्षय को किस प्रकार रोका जा सकता है। जैसे यहाँ पर आप देखिए ताम्र क्षय का कारण है यहाँ पे कैसे होता है, और इस क्षय को दूर करने के लिए तांबे के मोटे तार का उपयोग किया जाना चाहिए, इसका ये निवारण हो गया, ठीक। नेक्स्ट की बात करें चुंबकीय फ्लक्स के रूप में, जिसका निवारण हम यहाँ पर देखेंगे, प्राथमिक कुंडली द्वितीय कुंडली को एक दूसरे के ऊपर लपेटकर चुंबकीय फ्लक्स क्षय को कम कर सकते हैं। इसी प्रकार लौह क्षय, तो तीन क्षय आप लोग तैयार कर लें, ठीक। तो ये ट्रांसफार्मर हो गया। इसके बाद बात करते हैं उच्चाई और अपचाई में अंतर, क्योंकि दो क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर से दो क्वेश्चन है। यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा और उसके जो भी टॉपिक दे रखे रहेंगे स्टूडेंट जो जिसके बारे में, तो उसको आपको क्या करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा। तो अपचाई ट्रांसफार्मर देखें, यह प्रत्यावर्ती वोल्टता को घटाता है, यह एसी यानी अल्टरनेट करंट की वोल्टता को बढ़ाता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, इसके कुंडली में फेरों की संख्या प्राथमिक कुंडली के में फेरों की संख्या से कम होती है, मतलब द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या कम और प्राथमिक में अधिक होती है। इसमें द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या प्राथमिक की अपेक्षा अधिक होती है। प्रत्यावर्ती जो आपका उच्चाई ट्रांसफार्मर धारा की प्रबलता को बढ़ा देता है, जबकि अपचाई जो ट्रांसफार्मर धारा की प्रबलता को घटा देता है। इसका परिणामन अनुपात एक से कम होता है, इसका एक से अधिक होता है। इसके बाद एलसीआर परिपथ के लिए व्यंजक का गणितीय व्याख्या यहाँ पर मैं कर दिया हूँ स्टूडेंट, पूरा कंप्लीट सोल्यूशन है। स्क्रीनशॉट लेने के लिए यहाँ पर आपको मिल जाएगा। और इससे यदि आप समझना चाहते हैं कि एलसीआर परिपथ को बेहतरीन ढंग से आप समझना चाहते हैं तो आपको वीडियो मिल जाएगा, सर्च करना एलसीआर परिपथ class twelfth physics shiv sir डाल देना या Shiv Coaching Classes, आपको पूरा मिल जाएगा। और आप बहुत ही मतलब इतना आसान तरीके से समझेंगे कि ज़िंदगी में कभी भूलना मुश्किल हो जाएगा। प्यारे भाइयों प्लीज़ आप चैनल पे जाएं, प्लेलिस्ट विजिट कर लें, वहाँ पे आपको सभी आंसर मिलेंगे। आगे बढ़ा देता हूँ, स्क्रीनशॉट लेने के लिए रोक देता हूँ ताकि आप लोग इसे कर सकें। ओके, तो ये हो गया। इसके लिए व्यंजक पूछा था स्टूडेंट, तो व्यंजक अपना हो गया कंप्लीट। लेकिन यदि फ्रेजर आरेख वगैरह पूछ दे आपसे, है ना, आवृत्ति के लिए व्यंजक पूछ दे तो और आगे भी कर सकते हैं आप, ठीक है। ये हो गया। फिर यहाँ से स्टूडेंट आयाम का मान, धारा के आयाम का मान निकाल लिए। इसके बाद यहाँ पर आपका अनुनादी आवृत्ति के लिए व्यंजक निकल गया, ठीक है, यहाँ से देख सकते हैं आप लोग। फिर इसके बाद एक और व्यंजक था, ये जब परिपथ में संधारित्र जुड़ा हो तो उसका गणितीय व्याख्या करना है। तो ये सी एक संधारित्र है, ठीक है। इस जानकारी प्लस को आपको नहीं लिखना है, ये बुक का स्टूडेंट इसलिए इसको यहाँ पे फोटो के बीच में है, लेकिन आपको नहीं लिखना है। या इसके बाद यहाँ से गणितीय व्याख्या होगा, ठीक है।
तो फटाफट आप तैयार कर लो, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। लास्ट क्वेश्चन का आंसर चल रहा है और आप लोग जितना शेयर करेंगे आप लोगों का सपोर्ट स्टूडेंट आप लोगों के लिए केमिस्ट्री फिजिक्स दोनों के वीडियो अपलोड है ना होंगे, आप लोगों का हेल्प करूंगा। तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें, ठीक है। तो ये हो गया कंप्लीट। फ्रेजर आरेख वगैरह यहाँ पर आप खींच सकते हैं, कालांतर और बोल्ड मतलब वोल्टता में संबंध जो है। इसके बाद प्रतिघात का फार्मूला पूछा है, प्रतिघात तो करना ही पड़ेगा। कई सारे बच्चों के पास बुक्स भी नहीं है, समझ रहे हैं, तो बच्चों का कहना रहता है कि सर हमारे पास बुक्स भी नहीं है, तो प्लीज़ आप हेल्प कर दिया करें जल्दी से जल्दी। और स्टूडेंट हो सकता है questionbank से पूरे क्वेश्चन आ जाएं तब तो बहुत ही अच्छी बात है, बच्चों के लिए बहुत सहूलियत होगी। लेकिन अभी तक जो इन्फॉर्मेशन है वो हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है, इसलिए आप लोग अपने हिसाब से भी तैयारी करते रहें। तो ये हो गया कंप्लीट। आशा और उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।